सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दबाइए हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। टीम India और New Zealand के बीच तीन मैचों की वनडे सीरीज का तीसरा और निर्णायक मुकाबला कानपुर के Green Park स्टेडियम में खेला गया। टॉस हार कर पहले बल्लेबाजी करने उतरी टीम India ने 50 ओवर में 6 विकेट गंवाकर तीन सौ सैंतीस रन बनाए। जवाब New Zealand ने की टीम को अच्छी शुरुआत तो मिली, लेकिन अंत में विकेट गिरने की वजह से New Zealand की टीम तीन सौ सैंतीस रनों का आंकड़ा नहीं छू पाई। New Zealand 50 ओवर में 7 विकेट गंवाकर 331 रन ही बना पाई और इस तरह से यह मैच 6 रन से जीता कर सीरीज पर कब्जा जमा लिया। इसके पहले भारत की तरफ से शिखर धवन 14 रन बनाकर आउट हुए तो रोहित शर्मा 141 रन बनाकर आउट हुए। इसके बाद क्रीज पर आए हार्दिक पांड्या भी कुछ खास नहीं कर पाए और 8 रन बनाकर आउट हो गए। विराट कोहली शानदार 113 रन बनाकर आउट हो गए। इस मैच को जीतने के लिए New Zealand को 338 रन बनाने थे। बता दें कि भारत के लिए Green Park अच्छा रहा है। वहां भारत ने 13 वनडे में से 9 जीते हैं। हम आपको बता दें कि इस मैच के असली man of the match Jasprit Bumrah हैं। जसप्रीत बुमराह के वजह से भारत यह मैच जीत सका। जसप्रीत बुमराह ने अपनी आखिरी स्पेल में आधे से ज्यादा गेंदें याॅरकर डाली। उस वजह से New Zealand के बल्लेबाजों को बैटिंग करने में तकलीफ महसूस हुई और New Zealand के बल्लेबाज विकेट खोने लगे और आखिरी ओवर में जब New Zealand की टीम को 15 रन की जरूरत थी तब जसप्रीत बुमराह ने अच्छी गेंदबाजी करते हुए भारतीय टीम को 6 रन से जीत दिला दी। इसी तरह की बेहतरीन खबरों के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए।